World Peace, Lesson 16, Class 8th. Students are fighting in the classroom. बच्चे जो हैं वो लड़ाई कर रहे थे कक्षा में। The teacher enters the classroom. अध्यापक प्रवेश करती है क्लासरूम में। Teacher, students why are you fighting? Teacher पूछते हैं ना कि बच्चों या फिर छात्रों लड़ाई क्यों कर रहे हो? Aman, madam Shanti snatched my notebook. Aman जो है ना वो कहता है कि मैम शांति ने मेरी नोटबुक छीन ली है। Shanti, no madam, um Aman is telling a lie. कहते नहीं मैम, अमन अमन जो है ना ये झूठ बोल रहा है। टीचर, स्टॉप फाइटिंग, लड़ाई करना बंद करो। अध्यापक है ना वो कहते हैं लड़ाई करना बंद करो। You should not waste your energy in fighting. कहते तुम्हें अपनी एनर्जी को, अपनी ऊर्जा को ऐसे लड़ाई में नहीं बर्बाद करना चाहिए, बेकार करना चाहिए। Use it in a right way. कहते हैं इसे सही से यूज करो। If you are not able to keep peace in your classroom, how can you keep peace in the world? कहते हैं कि अगर आप अपने क्लासरूम में शांति नहीं बना सकते हो, शांति नहीं रख सकते हो, ठीक है, तो आप संसार में या फिर विश्व विश्व में शांति कैसे लाओगे? Aman, madam what does peace in the world mean? कहते हैं कि मैम जो ये वर्ल्ड आपने कहा है ना, वर्ल्ड में पीस का मतलब क्या है? Teacher, before knowing that does peace in the world means, can you tell me the meaning of world? तो मैम जो होती है ना टीचर, वो कहती है कि ये जानने से पहले, before knowing what does peace in the world mean, कि संसार में शांति का मतलब क्या है, इससे पहले can you tell me the meaning of world, क्या आप मुझे वर्ल्ड का मतलब बताएंगे? Aman, yes madam, world means दुनिया और संसार। अमन कहता है हाँ मैम, वर्ल्ड मीन्स होता है दुनिया या फिर संसार होता है। Teacher, good, now tell me what is peace. तो टीचर कहती है बहुत अच्छे, ठीक है, और अब बताओ मुझे पीस मीन्स क्या होता है? शांति। मैडम पीस मीन्स शांति। शांति कहती है मैम पीस मीन्स शांति होता है। Teacher, good, if you want to make peace begin it from your home. तो टीचर कहते हैं कि बहुत से बहुत अच्छे। और फिर कहते हैं if you want to make peace, अगर आप शांति बनाना चाहते हैं, ठीक है, begin it from your home, ये अपने घर से शुरुआत करो। Don't fight at home, घर पर लड़ाई मत करो। Don't quarrel with your friends, अपने मित्रों के साथ में, अपने दोस्तों के साथ में लड़ाई मत करो। नेबर्स नेबर्स और एनी वन अराउंड you, कहते हैं अपने जैसे मित्र हैं, फ्रेंड हैं और जो पड़ोसी हैं ना आपके, और या फिर और भी जो कोई है आपके आसपास, उनसे आप लड़ाई मत करो। Aman and Shanti, yes madam. Aman और शांति कहते हैं हाँ ma'am. Teacher, then stop quarrelling and try to keep peace in your surrounding. कहते हैं फिर फिर क्या है, आप लड़ाई करना बंद करो और and try to keep peace in your surrounding, और अपने चारों तरफ जो आपका मतलब जहाँ रहते हो आस पास में ना क्या है, शांति रखने की, शांति बनाए रखने की कोशिश करो।
Aman and Shanti, okay madam, we shall try to keep peace in the society. Aman और शांति कहते हैं ठीक है मैम, हम कोशिश करेंगे, ठीक है, we we shall try to keep peace in the society, हम समाज में शांति बनाए रखने की कोशिश करेंगे। Teacher, you got both the word words world and peace. तो टीचर कहते हैं अब आपको, आप दोनों को वर्ल्ड और पीस का मतलब समझ में आ गया है। Now I combine these word words and define it to you. कहते हैं अब मैं क्या है इन दोनों वर्ड्स को जोड़ूंगी, ठीक है, कंबाइन करूंगी और उसके बाद मैं ये आपके लिए डिफाइन करूंगी, मैं परिभाषित करूंगी, मतलब World Peace को वो डिफाइन करेंगी। World peace means happiness, freedom and peace among people. विश्व शांति का मतलब होता है खुशियाँ, स्वतंत्रता और शांति, ठीक है, एमंग पीपल, लोगों के बीच में, मतलब लोग जो है ना वो खुश रहें, स्वतंत्र रहें और क्या है, शांति बनाए रखें। World peace means to bring the world in harmony. कहते हैं World Peace जो विश्व शांति का मतलब होता है to bring the world in harmony, मतलब लोग जो है ना वो हार्मनी मीन्स होता है सामंजस्यपूर्ण रहें, ठीक है। Aman, madam what is harmony. अब अमन जो है ना वो पूछते हैं मैम हार्मनी मीन्स क्या होता है। Teacher, the word harmony means cooperation, balance and coordination. तो मैम जो होती है ना वो कहती हैं कि कॉपरेशन मीन्स सहयोग, बैलेंस मीन्स जो सहयोग है ना संतुलन बना रहे हैं, and coordination. There are many factors which disturb this harmony. जो टीचर होती है ना वो कहती है बहुत सारे तत्व हैं ना जो क्या करते हैं इस हार्मनी को डिस्टर्ब करते हैं। Aman, madam please tell us about those factors. Aman जो है ना कहते हैं मैम, अ, प्लीज़ ये बताओ कि वो तत्व कौन-कौन से हैं, मीन्स कौन से तत्व हैं उन, या फिर उन तत्वों के बारे में बताओ, ठीक है, जो World Peace को या फिर डिस्टर्ब करते हैं हार्मनी को। Teacher, okay let me tell you about those factors. कहते ठीक है मुझे बताने दो, ठीक है मैं बताती हूँ। World peace is disturb by two main factors. कहते हैं जो विश्व शांति है ना इसे, इसे जो है ना डिस्टर्ब करने वाले दो मुख्य तत्व हैं। The first one is war and terrorism. पहला है युद्ध और जो आतंकवाद और युद्ध है ना, पहला फैक्टर ये है। War and terrorism are, uh, terrorism are acts of violence which affects our generation emotionally and psychologically. War and terrorism are acts of violence which affects our generation emotionally and physically, sorry psychologically. कहते हैं वार जो है, युद्ध और जो आतंकवाद है ना, ये हिंसा के कार्य होते हैं जो हमारी जो जनरेशन है ना उसे इमोशनली, भावनात्मक रूप से और मनोवैज्ञानिक रूप से, ठीक है, ये डिस्टर्ब करते हैं। The other reason which disturb world peace is fighting on the basis of caste, creed, colour and religion. कहते एक तो ये हो गया, मतलब पहला तत्व तो ये है जो हमारे हारमोनी को या फिर World Peace को डिस्टर्ब करते हैं, और दूसरा जो बड़ा रीज़न है ना वो है जो हमारी विश्व शांति को भंग करते हैं या फिर नष्ट करते हैं, ठीक है। इस fighting on the basis of जो लड़ाई करना है, ठीक है, कास्ट क्रीड मतलब कलर, कलर के आधार पर जाति, जातिगत जो भेदभाव होते हैं ना, इन सब के जातिगत धर्म, धर्म से संबंधित जो ये भेदभाव होते हैं ना, इनके, इनकी वजह से भी जो है लड़ाइयाँ होती हैं। So by eliminating these factors and by respecting humanity we can make this world a better place to live in. कहते हैं सो बाय एलिमिनेटिंग मतलब इन सारी चीज़ों को त्याग कर, मतलब इन सारी चीज़ों को महत्व ना देकर, ठीक है, एंड बाय रिस्पेक्टिंग ह्यूमैनिटी मतलब ह्यूमैनिटी जो मानवता है ना उसे माना जाए, उसे मुख्य, उसे प्रमुखता दी जाए, ठीक है। We can make this world a better place to live in. हम इस संसार को एक अच्छा संसार बना सकते हैं, एक अच्छा स्थान बना सकते हैं जिसमें हम रहते हैं, ठीक है। इसका मतलब ये होता है ह्यूमैनिटी मीन्स कोई भी किसी भी जाति का हो, जाति धर्म का हो ना, किसी भी आधार पर या फिर कलर हो, गोरा हो या काला हो, हम उसके साथ में किसी भी आधार पर भेदभाव नहीं करेंगे। वो इंसान है, हम इंसान हैं, और इस नाते सबसे बड़ा धर्म है कि हम एक दूसरों को बचाएँ, एक दूसरे की सहायता करें और प्यार से रहें। Aman, okay madam we shall try. Aman कहता है ठीक है मैम, हम कोशिश करेंगे। Teacher, now I am going to tell you the way by which you can make peace in the world. Teacher जो है ना वो कहती है कि अब मैं आपको ये बताने जा रही हूँ कि किस तरीके से आप World Peace जो है you can make world peace, आप विश्व शांति बना सकती हैं, ला सकते हैं। Have you ever heard the term Vasudhaiva Kutumbakam? Ma'am जो होती है ना वो कहती है कि क्या आपने कभी सुना है ये शब्द वसुधैव कुटुम्बकम? Aman and Shanti, no madam. ये दोनों कहते हैं नहीं ma'am, we don't have any idea about it, हमें कुछ नहीं पता इसके बारे में, मतलब ये जो शब्द है ना वसुधैव कुटुम्बकम, इसके बारे में कुछ नहीं पता है। Teacher, okay let me tell you, मैं आपको बताती हूँ, Vasudhaiva Kutumbakam is a Sanskrit phrase which is made of three words. जो मैम है ना वो कहती हैं कि वसुधैव कुटुम्बकम जो है ना ये एक संस्कृत फ्रेज है, मतलब एक सं, ये संस्कृत का वो है श्लोक है, श्लोक नहीं कहेंगे सूक्ति है, which, which is made of three words, जो तीन शब्दों से बना है, वसुधा, एव and Kutumbakam, which means that the earth और, और the world is और is a family. जो इस ये बताती वसुधा एव एंड कुटुम्बकम, जिसका मतलब होता है कि जो पृथ्वी है, ठीक है, वो या फिर संसार है ना, ये एक परिवार है।
So we should consider the whole world as a family to get world peace. और इसलिए हमें क्या करना चाहिए, पूरे संसार को, जैसे जब हम परिवार के लोगों के, मतलब हमारा जो परिवार होता है ना, हम एक दूसरे की सहायता करते हैं, प्यार करते हैं, ठीक है। ऐसे ही हमें क्या करना चाहिए, पूरे विश्व को एक परिवार मानना चाहिए। और उनका क्या है, so we so we should consider the whole world, मतलब पूरे संसार को, विश्व को हमें एक परिवार मान मानना चाहिए, ठीक है। और ऐसे क्या होगा, जब हम पूरे विश्व को अपना परिवार मानेंगे, ठीक है, जो भी लोग हमारे आसपास हैं उन्हें हम अपना भाई बहन मानेंगे, तो इससे क्या होगा, इससे विश्व शांति आएगी। Let's hand in hand to have peace in the land. कहते हैं कि हमें हाथ में हाथ रखना चाहिए, मतलब एक दूसरे का सहाय, एक दूसरे की सहायता करना चाहिए। किसी भी जात वात के उस पर आधार पर हमें किसी के साथ में भेदभाव नहीं करना चाहिए। इंसानों का सबसे बड़ा धर्म मानवता होती है, मीन्स एक दूसरे के साथ में हमें क्या करना चाहिए, प्यार से रहना चाहिए। स्नैच्ड मीन्स होता है झपट्टा मारा या फिर छीनना होता है। हार्मनी मीन्स होता है सामंजस्य। कोऑर्डिनेशन मीन्स होता है तालमेल। टेररिज्म आतंकवाद। साइकोलॉजिकली मनोवैज्ञानिक रूप से। एलिमिनेट मीन्स होता है समाप्त करना या त्यागना। क्वेश्चंस देख लेते हैं इसके। What does world peace means, world peace का मतलब क्या होता है ये आपको बताना है। What do you mean by the term harmony, आप ये आपका मतलब हार्मनी शब्द से आपका क्या मतलब है। What are the main factors which disturb world peace, कौन कौन से मुख्य तत्व हैं जो विश्व शांति को डिस्टर्ब करते हैं। What does the term Vasudhaiva Kutumbakam means, mean जो ये टर्म है वसुधैव कुटुम्बकम, इसका मतलब क्या है। और लास्ट है ये क्वेश्चन है, what can we do in order to keep peace in our surrounding. हमें क्या करना चाहिए या हम क्या कर सकते हैं हमारे जो हमारी जो सराउंडिंग है, मतलब अपने चारों तरफ, या फिर कह सकते हैं हमारी जो सोसाइटी है जहाँ पर हम रहते हैं ना, वहाँ पर शांति लाने के लिए।